नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक नए वीडियो में। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप लोग अपने मोबाइल के कैमरे से फ़ोटो खींच करके उसको पासपोर्ट साइज फ़ोटो कैसे बना सकते हैं और उसका बैकग्राउंड आप लोग कैसे वाइट कर सकते हैं या फिर कैसे आप लोग जो है दूसरा बैकग्राउंड कर सकते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा एंड तक देखिएगा दोस्तों। मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने मोबाइल के नॉर्मल कैमरे से फ़ोटो खींच करके आप लोग जो है अपना फ़ोटो को पासपोर्ट साइज फ़ोटो कैसे बना सकते हैं और उस फोटो का जो है बैकग्राउंड आप लोग कैसे चेंज कर सकते हैं, कैसे वाइट कर सकते हैं, ब्लू कर सकते हैं, मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो में पूरा एंड तक बने रहें। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, अपने मोबाइल के कैमरे से एक ऐसा फ़ोटो आप लोगों को खींच लेना है, ठीक है। इस टाइप का आप लोगों को अपने मोबाइल के कैमरे से एक नॉर्मल फ़ोटो खींच लेना है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, सिंपल सा अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आप लोगों को यहाँ सर्च वाले में क्लिक करना है और सर्च करना है पासपोर्ट साइज फ़ोटो मेकर, ठीक है। सर्च करना है passport size photo maker, passport size photo maker आप लोगों को सर्च करना है और पहला वाला साइड में आप लोगों को क्लिक कर देना है, ठीक है। देख सकते हैं कट आउट प्रो लिखा हुआ है, आप लोगों को ये वाला साइड में क्लिक कर देना है। ये वाला साइड में क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे अपलोड इमेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोगों को अपलोड इमेज में क्लिक कर देना है। अपलोड इमेज में क्लिक करने के बाद आप लोगों को अपना इमेज सेलेक्ट कर लेना है अपने मोबाइल की गैलरी से। जो फोटो को आप लोग अपने मोबाइल के कैमरे से खींचे थे वो फोटो को आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है और ऐड में क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ टाइम वगैरह लेगा और फ़ोटो जो है यहाँ पे आप लोगों का बन करके आ जाएगा दोस्तों। फाइनली यहाँ पे आप लोगों का फ़ोटो पासपोर्ट साइज फ़ोटो बन करके आ जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। तो हम लोग यहाँ पे वेट कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं फाइनली दोस्तों मेरा फ़ोटो जो है पासपोर्ट साइज फ़ोटो बन गया है और इसका बैकग्राउंड जो है वाइट हो चुका है, ठीक है। आप लोगों को अगर दूसरा बैकग्राउंड करना है तो आप लोग दूसरा बैकग्राउंड भी कर सकते हैं। दोस्तों आप लोगों का फ़ोटो पासपोर्ट साइज फ़ोटो बन करके आ जाएगा। आप लोग फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो आप लोग चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को कलर में क्लिक कर देना है और आप लोग अगर फ़ोटो का बैकग्राउंड ब्लू करना चाहते हैं तो ब्लू कर सकते हैं, दूसरा कलर करना चाहते हैं तो आप लोग दूसरा कलर कर सकते हैं। जो भी कलर आप लोगों को फ़ोटो का रखना है बैकग्राउंड आप लोग रख सकते हैं फ़ोटो का बैकग्राउंड, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे फॉर्म वगैरह भरना है, फॉर्म फिल करना है, तो मैं फ़ोटो का बैकग्राउंड वाइट ही रखता हूँ क्योंकि मुझे जो है वाइट बोला गया है तो मैं यहाँ पे वाइट कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोग चाहें तो यहाँ पे फ़ोटो में आप लोग जो है ड्रेस चेंज कर सकते हैं, ठीक है, कपड़ा चेंज कर सकते हैं। तो आप लोगों को सिंपल सा यहाँ कपड़ा में क्लिक कर देना है और आप लोग फ़ोटो में कपड़ा चेंज कर सकते हैं। जो भी कपड़ा आप लोगों को चेंज करना है आप लोगों को कपड़ा में क्लिक कर देना है। थोड़ा सा लोडिंग वगैरह लेगा और फ़ोटो का में जो है यहाँ पर कपड़ा चेंज हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं फाइनली फ़ोटो में कपड़ा चेंज हो चुका है।
तो इसी तरीके से आप लोग फ़ोटो में कपड़ा चेंज कर सकते हैं दोस्तों। तो मुझे जो है यहाँ पे अभी ओरिजिनल रखना है तो मैं ओरिजिनल रख देता हूँ, मुझे कोई भी कपड़ा वगैरह चेंज नहीं करना है। तो आप लोगों को सारा कुछ एडिटिंग कर लेना है यहाँ पे अपने हिसाब से। उसके बाद आप लोगों को डन में क्लिक कर देना है, ठीक है। डन में क्लिक करने के बाद फाइनली आप लोगों का फ़ोटो यहाँ पे बन करके आ जाएगा। फ़ोटो बन के आने के बाद आप लोगों को क्या करना है दोस्तों, नीचे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा डाउनलोड एच डी लिखा हुआ, ठीक है। तो आप लोग डाउनलोड एच डी में फर्स्ट टाइम क्लिक करेंगे, फ़ोटो को डाउनलोड करना चाहेंगे तो नहीं होगा। यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट टाइम आप लोग इस साइड में आएंगे तो आप लोगों को साइन अप करने के लिए बोलेगा। तो आप लोगों को अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल देना है और साइन अप कर लेना है, ठीक है। साइन अप करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, डाउनलोड एच डी का साइड में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एरो जैसा दिया हुआ है, आप लोगों को एरो में क्लिक कर देना है। एरो में क्लिक करने के बाद आप लोग फ़ोटो को पीएनजी में डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर जेपीजी में डाउनलोड करना चाहते हैं। तो अगर आप लोग फॉर्म वगैरह फिल कर रहे हैं तो आप लोगों को यहाँ पे जेपीजी सेलेक्ट करना है। आप लोग फ़ोटो का क्वालिटी अगर हाई करना चाहते हैं तो इसको हाई कर दीजिए। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे डाउनलोड में क्लिक कर देना है, ठीक है। आप लोग जैसे ही डाउनलोड में क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जो है डाउनलोड अगेन में क्लिक कर देना है। आप लोगों का जो है ये फ़ोटो जो है पासपोर्ट साइज फ़ोटो आप लोगों के मोबाइल की गैलरी में डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। आप लोग देख लीजिए मेरे मोबाइल की गैलरी में ये पासपोर्ट साइज फ़ोटो जो है डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। इसी तरीके से आप लोग जो है अपने मोबाइल से, अपने मोबाइल के कैमरे से फ़ोटो खींच करके पासपोर्ट साइज फ़ोटो बना सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आप लोग एक बात का ध्यान जरूर रखें, आप लोग ये वाला साइट से जो है फ्री में पाँच बार ही फ़ोटो डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। फ्री में जो है आप लोग पाँच बार ही फ़ोटो डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोग एक आईडी में, एक ईमेल आईडी से आप लोग जो है पाँच बार फ्री में फ़ोटो डाउनलोड कर सकते हैं पासपोर्ट साइज़ बना करके, ठीक है। तो आप लोगों को ये बात का ध्यान रखना है। अगर आप लोग दोबारा जो है डाउनलोड करना चाहते हैं पाँच बार से ज़्यादा तो आप लोगों को दूसरा ईमेल आईडी में साइन अप करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को जो है आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं।